जय हिंद दोस्तों, आप सबों का the Bihar teacher history maker मेरा मोबाइल मेरी शिक्षा के इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है और मैं हूं जितेंद्र कुमार, विज्ञान शिक्षक, उच्च माध्यमिक विद्यालय किशनपुर सुपौल। तो चलिए हम लोग जो एक श्रृंखला इस मंच के द्वारा जो साझा कर रहे थे आप लोगों के साथ, वह था कि एक भारत श्रेष्ठ भारत, अर्थात हमारा जो ये सुंदर भारत है उसके जो विभिन्न राज्य हैं, उसकी जो विभिन्न संस्कृतियां हैं, जो हमारे भारत की जो धरोहर है और जो हमारे भारत की गौरवशाली एक परंपरा रही है, इन सब बातों को देखें और तब जाकर हम अपने भारत पर गर्व कर सकेंगे। क्योंकि हमें जानकारी नहीं मिल पाती है। कई बार ऐसा देखा जाता है कि अगर हम बिहार में रहते हैं तो फिर बंगाल की क्या कल्चर है, वहाँ की क्या संस्कृति है, वहाँ का क्या भौगोलिक स्थिति है, वहाँ क्या खान पान है, पहनावा और हवा है, हम उससे परिचित नहीं हो पाते हैं। केरल में कैसा है, असम में कैसा है, नागालैंड में कैसा है, अरुणाचल प्रदेश में कैसा है। इसलिए सरकार की एक महत्वाकांक्षी योजना है कि क्यों ना भारत के लोग एक दूसरे राज्य से संपर्क साधें, उसके बारे में जानें, पढ़ें और समझें, ताकि क्या होगा कि एक दूसरे के विचारों का आदान प्रदान होगा, उसकी संस्कृतियों के हम करीब जाएंगे, तब जाकर हम पूरे भारत को जान पाएंगे। तो बिहार के साथ जैसे मणिपुर को टैग किया गया है, टैग राज्य है, उस तो इस मंच के द्वारा एक बहुत ही अनोखा प्रयोग किया गया है कि एक भारत श्रेष्ठ भारत के अंतर्गत कि पूरे भारत के जो विभिन्न राज्य हैं, सभी राज्यों के बारे में हम जानें। तो उसी कड़ी में हम आपके सामने उपस्थित हैं केरल राज्य की भौगोलिक स्थिति को लेकर। तो इस वीडियो के माध्यम से हम जानने का प्रयास करेंगे कि केरल राज्य जो कि हमारे भारत के दक्षिणतम छोर पर बसा हुआ एक बहुत ही सुंदर राज्य है, जिसे कहते हैं देव देवों का अपना कंट्री, अपना राज्य, अपनी भूमि, भगवानों की अपनी भूमि उसे कहा जाता है। बहुत ही सुंदर राज्य है जिसके पश्चिम की बात करें तो वहाँ पर अरब सागर है, दक्षिण में हिंद महासागर है। बताइए, दो दो तरफ से ये महासागर से घिरा हुआ यह अनोखा राज्य है, जहाँ का नारियल पूरे देश में प्रसिद्ध है। हम लोग नारियल वहाँ से खाते हैं, मसालों का बगीचा कहा जाता है केरल को। तो उसकी स्थिति क्या है, वहाँ के प्रसिद्ध स्थल क्या है, उन सब चीज़ों का आज हम लोग एक सिलसिलेवार ढंग से देखते हैं। भौगोलिक स्थिति केरल की कैसी है, चलिए हम लोग शुरू करते हैं। तो ये जो भौगो केरल राज्य है, इसकी स्थापना 1 नवंबर 1956 में हुई थी और इसकी राजधानी है तिरुवनंतपुरम। और यहाँ की जो आधिकारिक भाषा है वो है मलयालम। मलयालम केरल की आधिकारिक भाषा है। और यहाँ पे जो भी पॉइंट हमने लिखा है और आप लोगों के साथ जो साझा कर रहे हैं, ये।